सो, हमारी थर्ड वाली कौन सी थी? अभी मैं सिर्फ कुछ नहीं बोलूँगा, बताऊंगा, सिर्फ फ्रंटल में मैं बोलूँगा फ्रंटल ऐसे बनती है, बस। तुम आगे क्वेश्चनिंग नहीं करोगे कि सर ये कैसे बनती है, क्यों बनती है, क्योंकि फ्रंटल के लिए पहले मैंने तुम्हें एयर मासेस समझाने हैं, एयर मासेस के बाद मैंने फ्रंट समझाने हैं, एयर मासेस में भी मैंने तुमको बताना है कि ओरिजिन बेस पे कि लैंड बेस एयर मास क्या होता है, टेम्परेट, ट्रॉपिकल, what, ये जो अपना मरीन एयर मास जो होता है ये क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगा, ठीक है। वो हम करेंगे, ये सारी चीज़ें हम कब करेंगे, जब हम करेंगे टेम्परेट साइक्लोन, या जिसको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन, जो ट्रॉपिक्स के ऊपर आएंगे, ठीक है। आज जो हम करेंगे, पहला मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा बहुत, अ, पहले तुम्हें अभी थोड़े फ्रेश होगे, पहले मैं तुम्हें साइक्लोन समझाता हूँ, ट्रॉपिकल साइक्लोन, ट्रॉपिकल साइक्लोन के बाद जो है हम वो ड्यू पॉइंट, शू पॉइंट और ये वाली चीज़ें जो है वो कर लेंगे, ठीक है। चलो ठीक है, ठीक है। साइक्लोनिक प्रेसिपिटेशन थर्ड लिख लो ना, सा-, खाली लिख लो। थर्ड मैंने लिखाई कौन सी थी, अभी कोई भी नहीं लिखाई थी। पहले मैंने तुमको सुनो इधर कन्वेंशनल लिखाई थी, न-, गर्मी हुई, टेम्परेचर बढ़ा, सब कुछ हो गया, क्लाउड्स बना, हो गया। दूसरी मैंने ओरोग्राफिक प्रेशर अपने साथ मॉइस्चर लेके आई, वो दीवार पहाड़ी के साथ बजी, वहाँ पे उसने वो राइस की और वो पानी जो है उसने गिरा दिया। थर्ड जो है that is cyclonic. सिर्फ साइक्लोनिक में हमने क्या, जब साइक्लोन आते हैं वो अपने साथ तबाही लेके आते हैं ना, पर रेनफॉल भी बड़ी ज़्यादा लेके आते हैं, तो जो साइक्लोन से बारिश होती है, इन बारिशों को हम साइक्लोनिक रेनफॉल बोलते हैं, ठीक है। थर्ड साइक्लोनिक प्रेसिपिटेशन, जहां समझ नहीं आएगा आस्क मी 500 टाइम्स, डाउट मत लेके चलना, हम्बल रिक्वेस्ट। साइक्लोनिक प्रेसिपिटेशन क्या नाम है पीयूषी, समझ आ रहा है या ऐसे ही है सिस्टम आ रहा है पक्का? ठीक है। Cyclonic precipitation, this type of precipitation is related to convective rise of warm air, is related to convective rise of warm air. Weather mechanism strong लेके आएगी कि हल्का लेके आएगी साइक्लोन? ठीक है। विद मोर, क्या बोला, राइज ऑफ वार्म एयर, ठीक है, विद, अभी लिख लो समझाता हूं फिर, with more intense weather mechanism, with more intense weather mechanism, this type is typical to, this type of precipitation is typical to, of precipitation is typical to tropical marginal water bodies, tropical marginal water bodies.
फोर्थ, कुछ नहीं समझना है, ये मैं अभी जब तुम्हें ट्रॉपिकल साइक्लोन समझाऊंगा सारा समझ आ जाएगा मैंने क्या लिखा है। Fourth, frontal precipitation. Frontal precipitation within most probably आज, कल और परसों, परसों तक हमारी फिजिकल ज्योग्राफी, परसों नहीं तो सैटरडे तक हमारी फिजिकल ज्योग्राफी डन होगी, ठीक है। मंडे से विल स्टार्ट अपना वो क्या, Indian geography. Frontal precipitation, F R O N T A L, frontal precipitation. This precipitation is identified with convergence of, convergence of two contrasting air masses, convergence of C O N V E R G E N C E, convergence of two contrasting, अलग-अलग, सिर्फ लिखो क्या है मैं खुद समझाऊंगा। Two contrasting air mass, air columns या air masses, two contrasting air masses और air column, full stop. It is typical to mid and high latitude. जो साइक्लोनिक होगी वो ट्रॉपिकल के आसपास होगी और जो तुम्हारी फ्रंटल होगी वो मिड और हाई, जो तुम्हारी लंदन वगैरह यूएसए में ये जितने भी आते हैं इन सबको हम क्या बोलेंगे, क्या कहते हैं अपना एंटी, ये अपना tropical cyclone, temperate cyclones. It is typical to mid and high latitude, ठीक है। सो आवर टॉपिक इज, जो आज हमने पढ़ना है दैट इज ट्रॉपिकल साइक्लोन। सारे एक बारी अपना वो खोलेंगे गूगल अंकल और उसमें ट्रॉपिकल साइक्लोन की डायग्राम देखेंगे पहले। So the topic is tropical, very important topic, tropical cyclone, temperate cyclone और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट इसका क्वेश्चन होगा difference between tropical and temperate cyclone. 21 में क्वेश्चन आया था ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या है, 18 में क्वेश्चन आया था difference between tropical and temperate cyclone, ठीक है। देखना क्या सबको दिख रही है डायग्राम? एनसीईआरटी क्लास 11th वाली डायग्राम होगी, है क्या अमन? दिखा, बनाई है डायग्राम, बनाई है, दिखा। हाँ, देखिए क्या सबको, कुछ ऐसी डायग्राम होगी एनसीईआरटी में, ये देख लो, कुछ ऐसी डायग्राम होगी, दिख रही है क्या? ठीक है, ठीक है। ट्रॉपिकल साइक्लोन, ये कौन सा साइक्लोन होगा जो कहाँ पे आएगा? ट्रॉपिक्स के बीच, जीरो और थर्टी के बीच में। अभी समझाऊँगा आगे, जीरो और थर्टी जो यूज कर रहा हूँ। जीरो थर्टी कहाँ पे? नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में भी और सदर्न हेमिस्फेयर में भी, ठीक है। लिखना टॉपिक ट्रॉपिकल साइक्लोन। पहले सिर्फ कंडीशंस लिख लो, फिर एक एक कंडीशन समझाना शुरू करता हूँ। मैं कोई किताब से नहीं पढ़ा रहा हूँ, ये डिट्टो मैं एनसीईआरटी से ही कॉपी पेस्ट करके पढ़ा रहा हूँ, सिर्फ मेरा काम है तुमको समझाना, ठीक है। इस साइक्लोन को, ट्रॉपिकल साइक्लोन, इसमें लिखना कंडीशंस। पहले सुनना, पाँच कंडीशंस होंगी, पाँच कंडीशंस होंगी जिसमें ट्रॉपिकल साइक्लोन, साइक्लोन क्या होते हैं? जुम जुम, ठीक समझ रहे हो, ठीक है। जो जैसे वो क्या शक्तिमान चलता था तुम्हारा, वैसे ही साइक्लोन, ऐसे लेमैन लैंग्वेज में बता रहा हूँ तुमको मैं, ठीक है। साइक्लोन जो तबाही लेके आता है, जैसे माइचुंग साइक्लोन, निसार साइक्लोन, ये मल्टीपल साइक्लोन जो है वो आते हैं, बताऊँगा नेमिंग भी जो है वो किस तरह से होती है। ट्रॉपिकल साइक्लोन कुछ पाँच कंडीशन चाहिए, पहले ये पाँच कंडीशंस लिखो, फिर एक एक कंडीशन समझाता हूँ इसका क्या मतलब है। ट्रॉपिकल साइक्लोन टॉपिक लिखना, conditions favourable for formation of tropical cyclone. First, large sea surface, large sea surface area with temperature, with temperature more than 27 degree Celsius. ये पाँच कंडीशंस पूरी याद होगी तभी साइक्लोन का आंसर बनेगा। ये पाँचों की पाँचों कंडीशंस याद होनी चाहिए। With more than 27 degree Celsius. Second, second condition, presence of, presence of Coriolis force. समझा सकता है? Presence of Coriolis force. <coughs> Third, small variation, small variation in the vertical wind speed, small variation in the vertical wind speed. Fourth, a pre-existing low pressure area, a pre-existing low pressure area. Fifth, upper diversion, Upper divergence above the sea level system, system, upper divergence above the sea level system, upper divergence, नोवर हो गया है, डाउट है, upper divergence above the sea level system. अब ध्यान जो होगा साइक्लोन पे होगा, आगे पीछे जो हमने पढ़ा हुआ सब भूल जाओ, ठीक है, ठीक है सर। पहली कंडीशन क्या नाम है, हर्षिका क्या बोली?
Large
जोर से जोर से आवाज आनी चाहिए,
large sea surface area with temperature more than 27.
ठीक है सर। पहली कंडीशन बोल रहा है large sea surface area with temperature more than 27 degree Celsius. पहले जब हम पढ़ते थे हमेशा याद रखना ट्रॉपिकल साइक्लोन कहाँ पे आएँगे, समुंदर में आएँगे, ज़मीन पे साइक्लोन नहीं आता है। ज़मीन पे जो साइक्लोन आएगा डेट will be तुम्हारा टेम्परेट साइक्लोन, ठीक है, या एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन। सर तो जो ज़मीन पे इंपैक्ट होता है वो उसका इंपैक्ट होता है जो कोस्टल शोर पे आता है। अगर हम मेन एरिया में, अगर हम मेन एरिया मतलब कोस्ट के पास नहीं रह रहे, लेट it be बीच वाले कहीं एरिया, क्या हमने कभी ऐसा सुना हमारे दिल्ली में जे एंड के में साइक्लोन आया हो? हम हमेशा साइक्लोन कहाँ सुनते हैं? कोस्ट पे। गुजरात के पास जो है साइक्लोन आया हुआ है, क-, केरला के पास जो है साइक्लोन आया हुआ है, या अगर हम चले जाते हैं उड़ीसा के पास साइक्लोन आया हुआ है, आंध्र प्रदेश के पास साइक्लोन आया हुआ है। इमेजिन करना मैं क्या बोल रहा हूँ, जो कोस्ट के पास सिटीज़ है वहाँ पे आया हुआ है, ठीक है। पहला होता था आज से पहले जब तक ग्लोबल वार्मिंग नहीं होती थी। ग्लोबल वार्मिंग का मैंने ग्रीन हाउस गैसेस का कंसेप्ट बताया था, लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन और स्मॉल वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, याद है? वो ट्रैप कर लेती थी वो अपना, ठीक है। आज से कुछ सालों पहले जो था तुम्हारा साइक्लोन जो आता था वो आता था तुम्हारा बीओबी में, बे ऑफ बंगाल, ठीक है। अरेबियन सी में साइक्लोन बड़े काम आते थे। माना जाता, माना जाता क्या है कि रियलिटी है, Bay of Bengal is far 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 more larger than तुम्हारा अरेबियन सी। अरेबियन सी छोटा है एज कंपेयर टू तुम्हारा बे ऑफ बंगाल से, ठीक है। तो ये जो पाँच कंडीशंस, जो बेसिक पाँच कंडीशंस चाहिए तुम्हारी साइक्लोन बनने के लिए, वो तुम्हारी बे ऑफ बंगाल को ज़्यादा उसमें होती थी, इसलिए वेस्ट कोस्ट पे साइक्लोन जो है वो कम आते थे। बट आज टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ना शुरू हो गया हुआ है कि वो पहली कंडीशन को जो है वो फुलफिल करना शुरू हो गया हुआ है। दैट इज़ पहला सी सरफेस एरिया चाहिए हमको, लार्ज सी सरफेस एरिया चाहिए, और दूसरा क्या है, वे large sea surface area with temperature more than 27 degree Celsius. कोई डाउट? टेम्परेचर गर्मियों का टाइम है, सन ओवरहेड है, ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल साइक्लोन का मतलब होगा जहाँ पे सन की हीट ज्यादा होती होगी। सन की हीट सबसे ज्यादा कहाँ होती है? इक्वेटर से लेके tropic 30 degree, 0 to 30 degree north and 0 to 30 degree south. मानते हो? इसमें कोई डाउट? कोई डाउट नहीं, ठीक है। पहली कंडीशन हमारी आ गई 27 डिग्री सेल्सियस वाली, ठीक है।
दूसरी कंडीशन देखना, क्या वहाँ पे कोई वो बोला हुआ है कहीं पे भी इन चारों पाँचों लाइनें में कहीं ये चीज़ लिखी हुई है कि प्री प्री एग्जिस्टिंग क्या बोला है, pre existing weak low pressure area, ठीक है। मतलब दूसरी बात क्या है कि लो प्रेशर एरिया जो है वो डेवलप होना चाहिए। सर यहाँ पे ये है, मैं थोड़ा ऊपर बना रहा हूँ, एक घंटा लग जाए इस टॉपिक को, कोई दिक्कत नहीं। साइक्लोन आज घर इधर ही क्लास में समझ आना चाहिए, कोई डाउट आए मेरे से पूछो, ठीक है, ठीक है। इसकी हीट बज रही है, पानी गर्म हो रहा है, टेम्परेचर ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है मतलब प्रेशर कम, इसका मतलब है अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे तुम्हारा लो प्रेशर जो है वो डेवलप हो गया हुआ है। दो कंडीशंस फुलफिल, जितना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ता जाएगा उतना ही ज़्यादा लो प्रेशर जो है वो बढ़ता जाएगा। अब कल मेरे को पीयूषी ने एक चीज़ पूछी थी, सर एक जगह लिखा हुआ है हाई प्रेशर में डाइवर्जेंस होती है और लो प्रेशर में कन्वर्जेंस होती है। क्या मैंने ये बात समझाई थी? यहाँ पे हाई प्रेशर, यहाँ पे लो प्रेशर, अगर यहाँ पे हाई प्रेशर इसका मतलब यहाँ पे लो प्रेशर, यहाँ पे लो प्रेशर इसका मतलब हाई प्रेशर। हाई प्रेशर से wind always move from high pressure to low pressure. मुझे आवाज़ आनी चाहिए, मुझे ऐसे नहीं लगे बुत्त बैठे हुए हैं क्लास में, ठीक है। High pressure to low pressure wind move कर रही है, इसका मतलब है लो प्रेशर में क्या हो रहा है, डाइवर्जेंस, डाइवर्जेंस हो रही है लो प्रेशर में। अ, क्या होगा लो प्रेशर में, लो प्रेशर में कन्वर्जेंस, लो प्रेशर में कन्वर्जेंस, लो प्रेशर में कन्वर्जेंस, ठीक है, मान लेते हो ये बात, ठीक है।
हाई से लो।
सर अगर लो प्रेशर में मैंने माना कि ले, मैं लेके चलता हूं कि कन्वर्जेंस होती है, मैंने एक कंडीशन मान ली। अब अगर टेम्परेचर बड़ा ज़्यादा है, टेम्परेचर यहाँ पे बड़ा ज़्यादा है, यहाँ पे लो प्रेशर बना हुआ है, मानता हूँ सर, यहाँ पे वार्म एयर होगी कि कोल्ड एयर होगी? इधर इधर इस एरिया में वार्म एयर होगी कि कोल्ड एयर होगी? टेम्परेचर अगर ज़्यादा है, टेम्परेचर अगर ज़्यादा है तो हमारे यहाँ पे वार्म एयर होगी समुंदर के आगे पीछे की गर्म कोल्ड एयर होगी? वार्म एयर होगी ना, टेम्परेचर ज़्यादा है तो सोच क्या रही थी, वार्म एयर, ठीक है, फोकस है ना, वार्म एयर, ठीक है। सर ये वार्म एयर जो है ये मूव करना शुरू की, ऐसे ही चल रही होंगी एयर, रैंडम कहीं पे चल रही होंगी, मानते हो, ये एयर यहाँ पे मूव कर रही है, ठीक है। सेकंड पॉइंट पर अभी हमारे तक कितने क्राइटेरिया फुलफिल हुए हैं? अभी हमने दो क्राइटेरिया फुलफिल किए। पहला criteria is large sea surface area with 27 degree Celsius या उससे ज़्यादा का टेम्परेचर, मिनिमम कितना होना चाहिए, 27 डिग्री। और दूसरा क्राइटेरिया हमने बोला कि सर यहाँ पे लो प्रेशर जो है वो डेवलप होगा। और लो प्रेशर का मतलब है अगर वार्म एयर है, वार्म एयर ऊपर की तरफ मूव करेगी कि नीचे की तरफ मूव करेगी? हल्की एयर होगी वार्म एयर। वार्म एयर का हम जब भी पढ़ रहे थे हम यही पढ़ रहे थे ना, वार्म एयर जो है
लाइट।
सर यहाँ तो मॉइस्चर होगा।
इसके साथ मॉइस्चर होगा, बट वार्म एयर अभी क्या करेगी? जब वार्म एयर करती क्या है, ऊपर की तरफ मूव करती है, बस अभी मॉइस्चर को भूल जाओ, मान ली मैंने बात, बट टेम्परेचर क्या है, ज्यादा है, मतलब मॉइस्चर है, मैं मान रहा हूँ, बट वार्म एयर होगी, और वार्म एयर क्या करती है, वो ऊपर की तरफ मूव करती है। मॉइस्चर होगा भी, बट पानी कौन सा होगा, गर्म पानी होगा ना, तो मतलब मॉइस्चर जो ये वार्म एयर है वो ऊपर की तरफ मूव कर रही है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है, कोरियोलिस फोर्स। हाँ पीयूषी, हमने क्या पढ़ा था, कोरियोलिस फोर्स नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट में मूव करेगी। कोरियोलिस फोर्स विंड को क्या करती है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट की तरफ मूव करती है। सर अगर सपोज करो ये सोर्स है, ये विंड जा रही है, ठीक है, कहाँ जाएगी, ये जाएगी राइट, ये सोर्स है राइट, ठीक है। अगर मैं थोड़ा सा इसको ये लेट इट बी, ये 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 यहाँ पे गई, ये ये राइट, अब इसका राइट क्या हुआ, लेट इट बी, इसके साथ कोरियोलिस फोर्स चल रही है पूरी, कोरियोलिस फोर्स इस विंड को आगे राइट कहाँ मूव कर रही है, ये। अब अगर मैं यहां पे हूं, ये मेरा राइट, ये अगर मैं यहां पे हूं मेरा राइट, ये ठीक है, सेम ऐसे एयर चल रही है, लेट इट बी ये एयर मूव कर रही है, इसका राइट ये ये ऐसे पूरा ये बन गया, इसी तरह बनेगा। लेट इट बी मैं कहता हूं ये गई मेरी एक और एयर, इसने क्या करना है, राइट में मूव करना है, ये इसका राइट, ये मानते हो, ठीक है। सेकेंड कंडीशन हमने बोली, अब हमने तीन कंडीशन अभी तक सेटिस्फाई की है। पहली वाली कंडीशन है सर 27 डिग्री या उससे ज़्यादा का टेम्परेचर होना चाहिए और लार्ज सी सरफेस एरिया होना चाहिए। दूसरा हमने बोला कि क्या बोला था मैंने दूसरा, और लो प्रेशर जो है वो डेवलप हुआ होना चाहिए। और तीसरी बात जो मैंने बोली थी वो थी तुम्हारा ये है, ठीक है। अब सुनना, लेट इट बी ये जो वार्म एयर है, फोर्थ पॉइंट सुनना, फोर्थ फिफ्थ पॉइंट क्या है, upper diversion above the sea level system है। इसका क्या मतलब है,
सर ऊपर जाके वो क्लाउड्स बनाएगी ना तो फिर हाँ।
क्लाउड्स तो बनाएगी, पर मतलब क्या इस लाइन का,
मतलब ऊपर डाइवर्जन क्रिएट करेगी ना ये।
ये एक तरह से पहले क्या है, ये बोल रहा है ये सेल क्रिएट करेगी, एक सेल बनाएगी। डाइवर्जन का मतलब एक सेल बनाएगी, मतलब सर अगर यहाँ पे लो प्रेशर है तो इसका मतलब ऊपर क्या होगा, हाई प्रेशर, मान ली मैंने बात, ठीक है। अब हाई प्रेशर क्या करती है, डाइवर्ज करती है, ये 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 इस तरफ जा रही है और कुछ एयर जो है वो लो प्रेशर है, जो हवा जो दूसरी थी हल्की हवा थी वो ऊपर की तरफ मूव कर रही थी, जो तुम्हारी वार्म एयर थी वो ऊपर की तरफ मूव कर रही थी। लेट इट बी. अब याद रखना जहां पे भी तुम्हारा ये लो प्रेशर डेवलप हुआ होगा इसमें, अब मैं ये बोल सकता हूँ ये जो साइक्लोन जो हमारा मूव करेगा, ये जो साइक्लोन हमारा ये जो ये जा रहा है, ये देखना, ये क्या ये इस तरह से मूव करेगा एंटी क्लॉकवाइज, क्यों?
Sir Coriolis force
yes, Coriolis force के कारण राइट टू लेफ्ट मूव कर रहा है, राइट टू लेफ्ट ये, ये मूव कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज बारह, कोरियोलिस फोर्स क्या कर रही है, इसको राइट में मूव कर रही है।
Right to left.
और आगे क्या हो रहा है जब ये साइकिल कंप्लीट हो रहा है, पूरा ऐसे करके घूम रहा है, ये हमारा ये इस तरह से घूमना शुरू हो जाएगा, ये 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 डाउट क्या,
एयर ऊपर जा रही है वो
एयर ऊपर गई, एयर ऊपर गई, उसने एक सेल बनाया। सिंपल सी एक बात मैं ये बना के चलता हूँ कि एयर ऊपर की तरफ मूव कर रही है, ये एयर ऊपर की तरफ मूव कर रही है, और कुछ एयर नीचे की तरफ सबसाइड भी करेगी, कुछ एयर नीचे की तरफ सबसाइड भी करेगी। क्यों? क्योंकि हाई प्रेशर है, और हाई प्रेशर क्या करता है, डाइवर्ज कर रहा है। ये देखना मैं दोबारा बना रहा हूँ, आराम से सुनना। ये हाई प्रेशर दोबारा से साफ बनाता हूँ, ठीक,
ऊपर जाके साथ में ठंडी भी हो जाएगी, हवा डिसेंड भी करेगी ना।
वो अभी बता रहा हूँ। ये हमारा हाई प्रेशर, ये हमारा लो प्रेशर। अब हमने क्या बोला, हाई प्रेशर जो है वो हमेशा क्या करती है, डाइवर्ज। और ऐसे भी यहाँ पे ऊपर जाओगे टेम्परेचर ज्यादा होगा कि कम होगा? ऊपर थोड़ा सा ऊपर जाओ, लेट इट बी ट्रोपोपॉज के पास जाओ, टेम्परेचर कम, ज्यादा कि कम?
और सर सन भी तो
सन पानी पे इंपैक्ट कर रहा है। ऐसे मेरी बात सुनो, इस हिसाब से मतलब इंग्लैंड, तुम कौन से ऑल्टीट्यूड में क्यों जा रही हो, लैटिट्यूड पे जाओ ना। तुम एक चीज देखो कि इसका मतलब इंग्लैंड अगर हाइट में वो, अ, ऊपर लैटिट्यूड में तो वहाँ सन ज्यादा इफेक्ट करता है। इक्वेटर पे ज्यादा गर्मी होती है कि ट्रॉपिक्स पे ज्यादा गर्मी होती है? क्यों? वो सन तो ऊपर है तो वो तो एक ट्रॉपिक्स पे करना चाहिए, फिर क्यों बोला नहीं है कि इक्वेटर के ऊपर डायरेक्ट सन रेज पड़ रही होती है, पुराना कंसेप्ट स्लांटिंग रेज और वो याद है कि नहीं याद है, समझी? तो ऊपर जो एयर होगी वो थोड़ी ठंडी होगी ना एज कंपेयर टू ये, ठीक है। अब क्या होगा, अब हाई, हाई प्रेशर में हम क्या करते हैं, हाई प्रेशर में ये क्या होगा, अ, अपना क्या बोलते हैं, कन्वर्ज की डाइवर्ज, डाइवर्ज, ये इस तरफ आएगी, इस तरफ आएगी, आएगी इस तरह से, और ये क्या होगी, ये तुम्हारी क्या करेगी, जो यहाँ पे एयर होगी वो ऊपर जा रही होगी, ठीक है। यहाँ पे लो प्रेशर पे क्या होगा, लो प्रेशर पे कन्वर्ज, लो, यहाँ पे ये, अब ये चीज ही है, मैं इसको दोबारा क्लियर करके बताता हूँ। यहाँ पे हाई प्रेशर, यहाँ पे लो प्रेशर, ठीक है, ये, ठीक है। अब सुनना, एयर जो है ये लेट इट बी, ये मूव कर रही थी, ये मूव कर रही थी, इसने राइट में मूव करना शुरू किया, ठीक है। कोरियोलिस फोर्स इसको रोटेट करेगी पूरा, ये अगर इसका राइट, ये इसका राइट, ये इसका राइट, ये इसका राइट, ये इसी तरह बनेगा। क्या ये इस तरह से एयर मूव करना शुरू हो जाएगी? हो जाएगी, हो जाएगी इस तरह से एयर जो है वो मूव करना, ठीक है।
आराम से सुनना। पहली कंडीशन हमने क्या फुलफिल की? 27 डिग्री सेल्सियस हमने फुलफिल कर दिया। अब प्रेजेंस ऑफ कोरियोलिस फोर्स भी हमने बता दिया, अब प्री एग्जिस्टिंग लो प्रेशर भी, और upper diversion above the sea level का मतलब हो गया एक सेल सा जो है वो क्रिएट होना शुरू हो गया हुआ है। सेल ये बन रहा है, जैसे मैंने तुमको पढ़ाया था, ये देखो एटमॉस्फेरिक, जब मैंने सर्कुलेशन पढ़ाई थी तो मैंने एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन में क्या बताया था, अगर यहाँ हाई प्रेशर है, यहाँ लो प्रेशर है, यहाँ लो प्रेशर है, हाई प्रेशर है, लो प्रेशर है, मैंने क्या बोला था, ये डाइवर्ज, ये यहाँ पे डाइवर्ज, ये यहाँ पे डाइवर्ज, ये यहाँ पे डाइवर्ज। क्या एक सेल सा क्रिएट हो रहा है, सेल बन रहा है पूरा। ये, ये जो पॉइंट बोल रहा है ना अपर डाइवर्जन, ये बोल रहा है ये इस तरह का सेल जो है वो क्रिएट होना चाहिए। लेट इट बी, अगर यहाँ पे लो प्रेशर है, यहाँ क्या होगा, हाई प्रेशर, यहाँ क्या होगा, लो प्रेशर। अब सुनना, ये क्या हाई प्रेशर से, हाई प्रेशर से, हाई प्रेशर से, हाई प्रेशर से, ये, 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 ठीक है, ये इस तरह का जो है वो एक सेल क्रिएट होना जो है वो शुरू हो जाएगा।
Low pressure.
और कोरियोलिस फोर्स क्या होगी, इसको राइट की तरफ जब मूव कर रही है वो क्या करेगी, इसको घुमाएगी, ये इस तरह से घूमेगा, ये, ये घूम रहा है ना, ये, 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 इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो है ये मूव कराना शुरू कर देगा ये, ठीक है। अब सुनना, जो ये वाला एरिया होगा, सेंटर वाला एरिया, जहाँ पे ये साइक्लोन मूव करना शुरू किया, ये अर्थ की रोटेशन क्या है, west to east, earth west to east, अब ये मूव कर रहा है, ये, ये इस तरह से, ये जो बीच वाला एरिया होगा जहाँ पे लो प्रेशर बना होगा, इसको बोलेंगे हम eye of the cyclone. Yes, eye of the cyclone. आराम से सुनना, हमने पाँच कंडीशन, अब पांचवी कंडीशन क्या है वो सुनना जो हमारी मिस हुई है, small variation in the vertical wind speed. इसका क्या मतलब है, अब मेरी बात सुनना, यहाँ से गर्म एयर जा रही है, अगर गर्म एयर ऊपर जाएगी, ऊपर जाके जो है क्या बनाएगी,
क्लाउड
इवेपोरेशन हो रही है, इवेपोरेशन जाके मतलब ऊपर जो है वो क्लाउड फॉर्मेशन हो रही है। लेट इट भी मैंने बोला ये क्लाउड बनेगा। पहला क्वेश्चन यहाँ पे एमसीक्यू में बन सकता है, जब भी ट्रॉपिकल साइक्लोन जो होगा वो कहाँ तक चलता है, ट्रोपोपॉज तक चलेगा, मतलब 18 किलोमीटर तक। <coughs> हमने पहले का पढ़ा हुआ है, आप 18 किलोमीटर तक इमेजिन करके चलो, ठीक है, 18 किलोमीटर तक होगा। अब वहाँ पे जो है वो तुम्हारे क्लाउड्स बनेंगे, कौन से क्लाउड्स बनेंगे, डार्क कलर क्लाउड्स। और मैं किसकी बात कर रहा हूँ, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स, जो हमने कल पढ़े थे, जो बड़ी ज़्यादा थंडरिंग, लाइटनिंग और रेनफॉल लेके आते हैं। यहाँ पे जो तुम्हारे क्लाउड्स बने, ठीक है, लेट इट बी, ठीक है, वो तुम्हारे बने क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड। अब कह रहा है अगर सपोज, उससे क्या बोला, विंड क्या कुछ क्या लाइन यूज कर रहा है, बोलना एक बारी जोर से,
Small variation in vertical wind speed.
Small variation in vertical wind speed. अब सुनना, अगर सपोज करो वर्टिकल विंड जो है बड़ी तेज चल रही है, इन क्लाउड्स को क्या करेगी, डाइवर्ज करेगी। अगर हवा बड़ी तेज चल रही है, क्लाउड्स क्या हो गए, हवा की स्पीड के साथ आगे चले जाएंगे। तो ये बोल रहे हैं स्मॉल वेरिएशन होनी चाहिए। क्यों? अगर तुमने यहाँ पे मेन बारिश के लिए हमें क्या डेवलप कराने हैं, क्लाउड्स डेवलप करवाने हैं, तो अगर क्लाउड्स ही नहीं डेवलप होंगे तो ये जो अपना विंड होगी, क्या कहते हैं, अगर तेज विंड होगी तो वो क्लाउड्स को यहाँ पे डेवलप नहीं होने देगी। इसका मतलब है क्लाउड्स को डेवलप करवाने के लिए, मतलब क्यूमुलोनिम्बस को यहाँ पे डेवलप करवाने के लिए हमने क्या करना है, यहाँ पे जो वर्टिकल विंड की स्पीड होगी वो बिल्कुल स्लो होनी चाहिए, स्मॉल वेरिएशन होना चाहिए, ठीक है। वर्टिकल हो या हॉरिजॉन्टल हो, ये वाला एक सेल जो है, ये जो है इस तरह से डेवलप होना चाहिए। पांच कंडीशंस पढ़ी। सबसे पहले सर एक एरिया होगा जहाँ पे 27 डिग्री सेल्सियस होगा, पहली बात। दूसरा वो कोरियोलिस फोर्स होनी चाहिए, लो प्रेशर जो है वो डेवलप होना चाहिए, कोरियोलिस फोर्स होनी चाहिए ताकि इसको रोटेट करवा सके, ठीक है। तीसरा उसके बाद हमने क्या पढ़ा, चौथा हमने पढ़ा कि सर वो वर्टिकल वेरिएशन जो विंड में है वो बड़ा कम होना चाहिए। और लास्ट बात पढ़ी वो सर्कुलेशन जो है वो पूरा डेवलप होना चाहिए। पांच पॉइंट समझ आए, ठीक है। अब सुनना, जहां पे ये लो प्रेशर एरिया डेवलप हुआ है इसको बोलते हैं आई ऑफ द साइक्लोन या रेनलेस जोन। अब सुनना क्या होगा, अब क्या होगा, ये देखते जाना। एक पॉइंट आएगा, अभी सुनना, एक पॉइंट आएगा कि इसको अब मूव करने के लिए एनर्जी चाहिए। यहाँ तक तो इसने अपना पूरा फिनोमिना कर दिया, यहाँ तक रेडी हो गया, क्लाउड्स जो है वो पूरा तुम्हारे रेडी हो गए, बन बुन गए सब कुछ, ठीक है। बट अब इसको मूव करवाना है, तो मूव जो है वो कैसे होगा, सुनना। यहाँ से पीयूषी ने बोला कि सर अगर यहाँ पे वाटर से जा रहे हैं, मतलब लैंड सी सरफेस एरिया से जा रहे हैं, ये अपने साथ मॉइस्चर लेके जा रहे हैं, ये मॉइस्चर थोड़ा बहुत जो है वो ऊपर लेके गए क्लाउड्स के पास, ठीक है। अब जब क्लाउड जो होंगे, अभी तक क्या हुआ है, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन क्या होता है, कल मैंने कराया था, कूलिंग, कूलिंग या फिर जो वाटर ड्रॉपलेट्स गिरेंगे। अब क्या होगा जब बारिश होना शुरू होगी इस क्लाउड से, ठीक है, सुनना, अब इन क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड से जब बारिश होना शुरू होगी, ठीक है, वो क्या करेंगे, जब बारिश के टाइम वाटर ड्रॉपलेट्स रिलीज करेंगे, करेंगे जो बारिश, जब ये वाटर ड्रॉपलेट जो रिलीज करेंगे, ठीक है, इस वाटर ड्रॉपलेट रिलीज करने से एक तरह की हीट जनरेट करेंगे, एनर्जी रिलीज करेंगे, जिसको बोलेंगे लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन। दोबारा, दोबारा यहां से ये मॉइस्चर लेके गए, मॉइस्चर हुआ, यहाँ पे जो है इन्होंने इवेपोरेशन करना शुरू कर दिया, क्लाउड्स जो है वो तुम्हारे बन गए। अब कंडेंसेशन क्या होती है, कंडेंसेशन होती है जब बारिश आना शुरू होती है, जब बा-, बादलों से पानी वाटर ड्रॉपलेट्स गिरना शुरू होते हैं, उसको बोलते हैं कंडेंसेशन। अब हमने इसको मूव करवाना है, ये मूव कैसे होगा, लेटेंट हीट जो उसने बारिश करवाई, क्लाउड ने जो बारिश करवाई, बारिश करवाने के लिए उसको एक हीट एनर्जी जो थी वो रिलीज करनी पड़ी, उस एनर्जी का नाम था लेटेंट हीट, ठीक है। उस एनर्जी जब वो बारिश हुई उसने हीट जनरेट की और हीट जनरेट करने से ये साइक्लोन जो है आगे मूव करना शुरू किया, ठीक है। आप सुनते जाना, अब मैंने याद रखना, जब भी साइक्लोन होगा इसका मतलब बारिशें वगैरह जो है बड़ी ज़्यादा आएगी। अब लेट it भी मैंने बोला मैं यहाँ पे पहुँच गया आंध्र प्रदेश में, ठीक है, ये जो फ्लो है ये चलता जा रहा है। एक बात याद रखना, ये एक ऐसा एरिया होगा सेंटर में साइक्लोन जहाँ पे जनरेट हो रहा है उसके सेंटर पे जहाँ पे आई है, यहाँ पे बिल्कुल भी बारिश नहीं हो रही, कोई डिस्टर्बेंस नहीं, एकदम शांति बनी हुई है, काम रीजन है, ठीक है, यहाँ कुछ नहीं हो रहा है, एकदम काम रीजन है। डिस्टर्बेंस कहाँ हो रही है? इस वाले एरिया में और इस वाले एरिया में जहाँ पे क्लाउड जो है तुम्हारे बने हुए हैं, यहाँ पे कोई क्लाउड नहीं बना हुआ है। यहाँ पे सिर्फ क्या हो रहा है, या तो सबमर्जेंस हो रही है या डाइवर्जेंस हो रही है, लो प्रेशर और हाई प्रेशर बना हुआ है। अब क्या हुआ, ये क्लाउड जो है आगे मूव करेंगे। क्लाउड जो है ये आगे मूव क्यों कर रहे हैं? क्योंकि लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन ने इसको आगे मूव करवाया, ठीक है। अब ये जैसे ज़मीन पे आए, लैंड के ऊपर पूछे, लेट, लेट it में बोलता हूँ हैदराबाद, ये कोस्टल एरिया है, आंध्र प्रदेश का एक कोस्टल एरिया है। यहाँ पे इसने क्या किया, बारिश करवाना शुरू। ये जो ये अपना कौन था, ये तुम्हारा जो क्लाउड था वो यहाँ पे मूव करते करते यहाँ पे आया। अब जो है इसने यहाँ पे जो है बारिश करना शुरू कर दी, तगड़ी जो मतलब बड़ी तेज जो है वो रेनफॉल डिवास्टेशन लेके आ रही है, बड़ी ज़्यादा स्पीड से मूव करते आ रही है, सब कुछ है। बट जैसे ये ज़मीन के पास पहुंचेगी, इसका सोर्स क्या था साइक्लोन का? वाटर, मॉइस्चर। क्या ये अब जब ये क्लाउड यहाँ पे पहुँच गया है, इसको वाटर मिल रहा है कहीं से, ज़मीन के पास उसको, अब समुंदर से वो दूर चला गया, अब उसको मॉइस्चर मिल रहा है? नहीं मिल रहा। तो जैसे वो ज़मीन के ऊपर आएगा, एक दो हफ्ता जो भी, एक दो चार पाँच दिन जो एक हफ्ता रहेगा, उसके बाद जैसे ये ज़मीन तक पहुंचेगा, इसको मॉइस्चर देने वाली जो मशीन होगी डेट is तुम्हारा समुंदर, वो इससे दूर चला जाएगा। और जब इसको मॉइस्चर नहीं मिलेगा, इसको एनर्जी नहीं मिलेगी, कुछ नहीं मिलेगा, और ये वहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। और उस चीज़ को हम बोलते हैं लैंडफॉल। जहाँ लैंडफॉल, जब ये ज़मीन के ऊपर पहुँच के यहाँ पे पहुँच जाएगा, इसको बोलेंगे लैंडफॉल। डाउट, आराम से सुनना सुनना। सबसे पहले इधर ही हम याद करके जाएँगे। सबसे पहले सर कुछ नहीं हुआ, सबसे पहले जो है एक हमने लार्ज सी सरफेस एरिया लिया और वहाँ पे टेम्परेचर जो है 27 डिग्री से सेल्सियस होना, 27 डिग्री सेल्सियस या उससे ज़्यादा होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात हमने ये बोली कि वहाँ पे जो है लो प्रेशर जो है वो डेवलप होना चाहिए। सर लो प्रेशर, अगर एक जगह लो प्रेशर डेवलप हुआ इसका मतलब दूसरी जगह हाई प्रेशर डेवलप होगा। और लो प्रेशर में हमने क्या याद रखा, वो विंड जो है वो जो आगे पीछे पहले हमने क्या देखा सर, जो वहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है इसलिए लो प्रेशर बना हुआ है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा है इसका मतलब उसके आगे पीछे जो है वो एयर मूव कर रही है, वार्म एयर है, और वार्म एयर का हमने हमेशा पढ़ा है वो हल्की एयर होती है, वो हमेशा ऊपर की तरफ मूव करती है। अब अगर जहाँ हाई प्रेशर बना है वहाँ पर एयर क्या करती है, हमेशा डाइवर्ज, और लो प्रेशर में क्या करती है, कन्वर्ज। ये प्रोसेस जो है वो एक चलना शुरू हुआ। जहाँ पे ये लो प्रेशर डेवलप हुआ हुआ था समुंदर के अंदर, वहाँ पे उसने एक चीज़ बनाई जिसका नाम था आई ऑफ द साइक्लोन, ठीक है। जो ये आई ऑफ द साइक्लोन और हाई प्रेशर जहाँ पे, ये इसके बीच का एरिया एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पे काम रीजन है, कोई बारिश नहीं हो रही है, कुछ नहीं हो रहा, ठीक है। अब क्या हुआ सर, अब ये जब मूव इवेपोरेशन, गर्म एयर ऊपर मूव करते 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 जो है वो ऊपर जाके जो है वाटर ड्रॉपलेट्स उसके साथ थे वो ठंडा होना शुरू हो गए। जो वाटर ड्रॉपलेट्स वो अपने साथ लेके गई थी वो ठंडे होना शुरू हो गए, मतलब वो वहां पे जाके नॉर्मल ठंडे होने लगे। अब क्या हुआ, वहां पे क्लाउड बनने लगा जिस क्लाउड का नाम था क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड।
कोई डाउट? कोई डाउट नहीं। अब ये क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स जो थे सर, जब इन्होंने बारिश कराना शुरू की तो बारिश कराने के टाइम पे इन्होंने एक एनर्जी रिलीज की, उस एनर्जी का नाम था लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन, जिसने क्या किया, साइक्लोन को और ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड की मूव करने के लिए। फिर क्या हुआ, जब यहाँ पे बारिश, ये जो अपना ये अब, अब जब इसके पूरे क्लाउड्स बन गए, इन्होंने मूव करना शुरू किया, ये ज़मीन के ऊपर पहुंचे। वहाँ पे इन्होंने कोस्टल शोर पे तो बड़ी ज़्यादा बारिश कराई क्योंकि पूरा भर के आए हुए थे, बट इनको जो मशीनरी थी जो इनको मॉइस्चर दे रही थी, मतलब समुंदर, उससे ये दूर जाने लगे। और जब समुंदर से दूर जाने लगे मतलब इनको मॉइस्चर नहीं मिलना शुरू हुआ, मॉइस्चर नहीं मिलना शुरू हुआ मतलब इनका लैंडफॉल, मतलब इनका ख़त्म होने का टाइम आ गया और ये इनका लैंडफॉल आ गया। और ये हमेशा कहाँ आएंगे, पेपर में क्वेश्चन हमको आया था, what do you mean by tropical cyclone या what are, how tropical cyclone is formed. ठीक है, अभी कुछ नहीं, how tropical cyclone is formed and why there are no tropical cyclones on equator. जो बताएगा मेरी तरफ से टॉफी कल। पहला मौका पीयूषी को।
Not on equator.
हाँ, why there is no formation of tropical cyclone on equator, ऐसे कोई नहीं बोलेगा, जिससे पूछूंगा वो बोलेगा। ये क्वेश्चन आता है, बता दो, मैं बोलूंगा जितनी मैंने क्लासेस पढ़ाई हैं मैं सक्सेसफुल हो गया, मतलब मैंने पढ़ा दिया, तुमको समझ आ गई। सोचो, पांचों कंडीशन देखो और सोचो, ध्यान से देखना, पर पहले पीयूषी बताएगी, अगर पीयूषी नहीं बताएगी फिर पांचों कंडीशन देखना, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, दिमाग खोल के चलना। हाँ, शांति शांति नहीं, इक्वेटर पे पांचों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं।
No, sir.
एक मिनट शांति।
27 degree.
हाँ हो रहा है, इक्वेटर पे तो टेम्परेचर ज्यादा है फिर।
27 degree.
हाँ भाई अतुल,
Coriolis force नहीं. लो प्रेशर तो है.
लो प्रेशर भी है, तो फिर क्या दिक्कत है? क्या अफसाना बोलो बोलो, बोलो, पूरा आंसर है वो, दो दिन हुए उसने मुझे आंसर दे दिया तो। साक्षी
कोरियोलिस फोर्स की वजह से
क्यों कोरियोलिस फोर्स क्या होता है?
फिर वो राइट टू लेफ्ट मूव करेगा तो
तो उससे में क्या है?
सेंटर में कोरियोलिस फोर्स लगती है।
नहीं, सेंटर में क्यों नहीं लगती है? सेंटर पे, इक्वेटर पे कोरियोलिस फोर्स जीरो होती है।
इक्वेटर में नील है.
अगर इक्वेटर पे कोरियोलिस फोर्स जीरो होगी तो मूवमेंट कहां से होगी? समझ आई? इसलिए फाइव डिग्री से स्टार्ट होते हैं तुम्हारे ट्रॉपिकल साइक्लोन्स। क्यों? जीरो टू फाइव के बीच में I T C Z doldrums, वहां पे तुम्हारी कोरियोलिस फोर्स कुछ नहीं है। सिंस इक्वेटर पे कोरियोलिस फोर्स जीरो होती है, इसलिए ट्रॉपिकल साइक्लोन्स जो है वो तुम्हारे इक्वेटर पे नहीं बनते हैं।
Zero to five Zero to ten
क्या
I T C पे
जीरो टू फाइव, वो तुम्हारी जीरो टू टेन जो है that is equatorial low pressure belt, जो बेल्ट बनेगी वहाँ जीरो टू फाइव में कोरियोलिस फोर्स नहीं होगी, फाइव डिग्री के ऊपर बनेगी।
वहाँ पे कोरियोलिस फोर्स
कोरियोलिस फोर्स हमने पढ़ा था, क्रियोल शाबाश, Coriolis force is zero at equator and hundred percent at poles, पढ़ा था, ये आंसर इसका आएगा। हाँ भाई अफसाना क्या चक्कर था, समझ आई? ये, ये पेपर में क्वेश्चन इस तरह से प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं। ये प्रीलिम्स में इतनी पंचायत नहीं पूछेंगे, पंचायत पूछेंगे मेंस में, ठीक है। मेन क्या पूछेंगे तुमको, फाइव फाइव का क्या लिखा क्या है, टेन डिग्री,
सर यहाँ टेन डिग्री लिखा हुआ है। अभी यही note on equator between ten degree band no cyclone occurs due to lack of Coriolis force.
टेन ले लो चलो, बेसिकली होता फाइव है क्योंकि पेपर में जो आया था वो फाइव डिग्री ही पूछा हुआ था, ठीक, हाँ वही, ठीक है, फाइव डिग्री, ठीक है।
ये सर हम दोनों में मिसमैच मैच कर रहा है।
तो याद क्या रखना कि सिंस इक्वेटर पे कोरियोलिस फोर्स नहीं होती है इसलिए इक्वेटर पे कभी भी ट्रॉपिकल साइक्लोन नहीं आते हैं। अगर आप भूले तो ये मैंने कुछ भी नहीं, अब क्या ही बोलूँ, लड़कियाँ मैक्सिमम है, ठीक है, नहीं तो मैंने यही खोल के अब जो है इसके बाद चलाना है, अगर ये अब याद नहीं रहा, सब कुछ भूल जाना। एक ट्रॉप ये जो अपना, ये अपना डायनेमिकली इंड्यूस्ड और दूसरी कौन सी थी वो थर्मल इंड्यूस्ड, वो मत भूलना, ये ट्रॉपिकल साइक्लोन ये वाली चीजें मत भूलना, बस यही गेम थी इसमें जो प्रीलिम्स में क्वेश्चन आएगा, ठीक है, समझ आई? ठीक है, लिखना शुरू करो आप ट्रॉपिकल साइक्लोन। एक मिनट, एक बारी वो डायग्राम बना ली क्या? डायग्राम बनाओ पहले, डायग्राम बनाओ, ये मेरे वाली मत बनाना, जो उसमें है वो वाली बनाना, जो तुमने, मैंने तुम्हें इमेज सिखाई थी, ये वाली, ये, ये डायग्राम बनाना, सब साइडिंग गियर और ये सब कुछ आराम से देखो, बनाओ, पाँच मिनट दे रहा हूँ। मैंने एक चीज़ जहाँ पे डायग्राम देखी होगी वहाँ पे देख रहे होगे कुछ इस तरह सा हो रहा है, ये ऐसा एक रेन बैंड बना हुआ है, दिख रहा है क्या? ठीक है, ये रेन बैंड ऐसा सा कुछ बना हुआ है, देखना एक बारी। बेसिकली क्या है, ये वाला एरिया मैंने बोला यहाँ पे कोई डिस्टर्बेंस नहीं, ये काम वाला रीजन है। जितने भी क्लाउड्स होंगे ना इस रेन बैंड से पास करते हुए बड़ी ज़्यादा जो है वो रेनफॉल कर, कंडक्ट कराएँगे, मतलब रेनफॉल जो है वो करवाएँगे। तो रेन बैंड का क्या काम होता है, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स को हेल्प करना ज़्यादा प्रेसिपिटेशन कराने में, वो है रेन बैंड, बस, ठीक है, बस ये याद रखना।
सर ये उसकी वजह से भी होंगे ना वो एयर मासेस की वजह से।
एयर मासिस का यार यहाँ पे कोई काम नहीं होगा, एयर मासिस यहाँ नहीं मिलेंगे तुम्हें।
मतलब मतलब जैसे अ, हमारे वो सेल्स बनते हैं वहाँ पे दो डिफरेंट एयर मास जनरेट होते हैं।
हाँ हम्म, तो वो फ्रंट्स बने, सेल्स नहीं फ्रंट्स।
हाँ फ्रंट बने ना वो तो जब कोल्ड एयर भारी होती है वो सबसाइड करेगी तो कोरियोलिस पर फोर्स लगेगी वो सेल्स बनेंगे।
हाँ हम्म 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 हम्म, ठीक है, बोल सकते हैं, हाँ बोल सकते हैं। मेन कोरियोलिस फोर्स करेगी, उनका काम नहीं है कुछ भी। ठीक है, चलें या बनाना है अभी? जल्दी करो, ऐसे टाइम पास वाली बनाओ, तुम तो बड़ी ब्यूटीफुल करके बना रहे हो। मेन मुझे आज यही टॉपिक कराना था, बस ये समझ आ गया, याद हो गया है ना जो मैंने बताया था। ठीक है, अभी हम लिखेंगे और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। कन्वेक्शन क्या होता है?
Vertical.
Vertical movement of air. और एडवेक्शन, तो फिर वो क्यों नहीं याद था कि इक्वेटर पे क्यों नहीं आएगा?
और
क्योंकि उस पर थोड़ा सा लॉजिक लग जाना था। तभी मैं कितनी देर से बोल रहा था, जो मैंने क्लास में पढ़ाया बस उसी में आंसर है। आप तो नहीं भूलेगा, रट्टा तो नहीं मारना पड़ेगा ट्रॉपिकल साइक्लोन। ठीक है, चलो फॉर्मेशन ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन। हमने पहला जो ऊपर था वो हमने अभी क्या लिखा है, अभी जो पहले कंडीशंस जो थी उसके ऊपर टॉपिक क्या दिया था, कंडीशंस फॉर ट्रॉपिकल साइक्लोन। ठीक है, formation of tropical cyclone. A strong convection result, convection ये जो गर्म हवा हवा जा रही है साइड से, यहाँ पे एक बारी देखो, ये यहाँ पे जो गर्म हवा जा रही थी, ये स्ट्रॉन्ग कन्वेक्शन। ठीक है, a strong convection results in a buildup of, in a buildup of convection, जो vertical movement of air, strong convection results in a buildup of huge cumulonimbus cloud. Second point, और एनर्जी कहाँ से मिलेगी इस क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड को मूव करने में? Latent heat, yes. Second point, a release of latent heat, a release of latent heat, latent heat box में जाएगा, provides, provides more energy to the system, supporting Further strong convection, strong convection. Third point, the lateral wind, ये जो आगे पीछे विंड मूव कर रही थी, सुनना एक बारी, एक बारी, ये जो लेटरल विंड ये गोल गोल जो घूम रही है किसके कारण घूम रही है? ये जो राइट में मूव करेगी ये पूरा जो कोरियोलिस फोर्स के कारण, ठीक है।
क्या
कुछ आप पूछ रहे थे स्नोवर, क्या था?
हाँ जी पूछ रहा था यहाँ पे।
अच्छा ओ यार मेरे से पूछ लिया करो, ठीक है। सुनना, थर्ड पॉइंट अभी कुछ लिखा थोड़ा ना,
Lateral wind.
पहले लेटरल विंड से पहले एक पॉइंट लिखो। When the wind start to descend alongside, when the wind start to descend alongside, इसका क्या मतलब हुआ? When the wind start to descend, D E S C E N D,
वहाँ से हाई प्रेशर।
yes, ये जो ऊपर से नीचे आने लगी डिसेंड, ठीक है। When the wind start to descend, ये, ये इस टर्म को मैं डिसेंड यूज कर रहा हूँ, ये जो हाई प्रेशर से आ रही है descend, descend. When the wind starts to descend, ये मेरी गंदी सी उस पर मत जाना डायग्राम पे, अलॉन्ग साइड, इसी के साथ the entire system is stabilized, तभी यहाँ पे काम रीजन बनेगा, the entire system is stabilized. Fourth point, the lateral wind near the surface, ये जो आगे पीछे एयर मूव कर रही थी, ये, ये वाली साइड में, the lateral wind near the surface start to rotate, start to rotate around the low pressure centre, around the low pressure centre, ये इसके आगे पीछे, around the low pressure centre due to, due to Coriolis force, ठीक है।
Sir latent heat convection कैसे स्ट्रॉन्ग करेगी?
इसने एनर्जी रिलीज की, ये क्या, ये नीचे की तरफ जो है वो क्या कहते हैं अपना, और ये जो होगा तुम्हारा क्या, क्या, क्या क्वेश्चन पूछा तुमने?
लेटेंट कन्वेक्शन को कैसे स्ट्रॉन्ग
लेटेंट हीट जो होगा, अब ये भी तो वर्टिकल मूवमेंट ही हो रही है, ये जो नीचे की तरफ जा रही है, ये हीट इसको प्रोवाइड करेगी ना नीचे जाने के लिए, और ज़्यादा मतलब इंटेंस करेगी इस एरिया को, इस तरह से
नीचे जाने से।
इसको ये। अब इसने क्या हुआ, लो प्रेशर को हमने क्या, जितना ज़्यादा स्ट्रांग मेंटेन होगा वो उतना ज़्यादा साइक्लोन तेज होगा, तो ये लेटेंट हीट क्या कर रही है इसको, ये जो तुम्हारे नीचे ये हाई प्रेशर क्या कर रहा था, इसको डाइवर्ज कर रहा था, अब हाई प्रेशर जब इसको डाइवर्ज कर रहा है और ज़्यादा इसको नीचे नीचे जो है वो लो प्रेशर को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प कर रहा है। समझ आई? ठीक है, चलो पक्का ना कि ये क्या करेगा लो प्रेशर को। अब लो प्रेशर जितना स्ट्रांग होगा उतना ही ज्यादा साइक्लोन होगा, तो ये हीट जो क्रिएट करेगा ये क्या कर रहा है, और ज्यादा डिसेंड करवा रहा है, जिससे लो प्रेशर को और ज्यादा, और लो प्रेशर क्या कर रहा है, कन्वर्ज। लो प्रेशर क्या होता है, कन्वर्ज, हाई प्रेशर होता है डाइवर्ज, और ज्यादा कन्वर्जन शुरू होगी, जब ज्यादा कन्वर्जन शुरू होगी तो और ज्यादा जो है स्ट्रांग होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, गुड, ठीक है। After some time, next point, after some time some of the dense air, अब जो पीयूषी ने पूछा था सर अगर मॉइस्चर होगा, अगर बड़ी ज़्यादा जो मॉइस्चर वाली एयर होगी वो ऊपर नहीं मूव करेगी, वो इसी के आगे पीछे लो प्रेशर के आगे पीछे घूमेगी। After some time some of the dense air rising near the centre starts to descend, ये इसके आगे पीछे मूव करना शुरू हो जाएगी, स्टार्ट्स टू डिसेंड, जो बारी वाली एयर होगी वो नीचे की तरफ और जाना शुरू होगी, starts to descend resulting in the formation of the, resulting in the क्या, resulting in the formation of the eye, eye, फिर लिखना eye of the cyclone. It is the centre of the storm, it is the centre of the storm which is characterized with clear sky, with clear sky, comma, याद रखना आई पे क्वेश्चन आता है, कॉमा, काम कंडीशंस, शांति, काम कंडीशंस, कॉमा, प्रेशर हाई होगा, लो, लो प्रेशर और temperature and high temperature.
लो। high.
ठीक है। हम्म, उसके बाद एक लिख लो स्पाइरल, ये इसको लिख लो, क्या कहते हैं, रेन बैंड्स। नेक्स्ट लिख लो रेन बैंड्स, वो जो साइड में तुम्हारे बने हुए हैं, rain bands. It is a cloud and precipitation structure which is capable of producing high intensity of rain and wind, which is capable of producing high intensity of rain and wind. ठीक है, नेक्स्ट, ये अब यहाँ तक हो गया जो तुमने मेंस में आंसर लिखना है इस डायग्राम के साथ। ठीक है, अब जो तुम्हें अगर प्री में क्वेश्चन आएगा लिखना various names of cyclones, various names of cyclones या ट्रॉपिकल साइक्लोन डालना, various names of tropical cyclone. ठीक है, हाँ चार पाँच है जो। ठीक है, various name of tropical cyclone. Indian Ocean में साइक्लोन को ट्रॉपिकल साइक्लोन बोलते हैं, ये तुम्हारा इंडियन ओशन, मतलब तुम्हारा अगर इंडिया में कहीं पे आता है तो हम क्या बोलते हैं, साइक्लोन आया हुआ है बोलते हैं ना, इसलिए क्योंकि इंडियन ओशन में लिखो ट्रॉपिकल साइक्लोन, ऐसे लिखना, वेरियस नेम्स जहाँ लिख दिए ना, फर्स्ट लिखना ट्रॉपिकल साइक्लोन इंडियन ओशन, इस तरह से क्या क्या नाम है, ये पहले लिखना वेरियस नेम्स से, फर्स्ट ट्रॉपिकल साइक्लोन, ये क्वेश्चन मैं भी बताऊंगा कैसा आता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन, आगे Indian Ocean, second hurricane, hurricane या हुरिकेन जो भी तुम बोलते हो, H U double R I C A N E, hurricane, ये, ये वाला area Atlantic Ocean, Atlantic Ocean. Typhoon, T Y P H, typhoon, T Y P H double O N, T Y P H double O N. Nine dot nine dash line किसका वो, वो है, किसका इशू चल रहा है नाइन डैश लाइन का? फिली, अ, ये अपना वियतनाम चाइना का, या क्यों पंगा रहता है फिलीपीन चाइना का, किस सी के लिए? साउथ चाइना सी, लिख साउथ चाइना याद, जब इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ोगे उसमें नाइन डैश लाइन पढ़ोगे। Typhoon South China Sea, fourth,
West Pacific.
हम्म, उसके बाद fourth Baguio, B A G U I O, Baguio, B A G U I O, फिलीपींस, ये बड़ी बारी पेपर में आता है जो अगला लिखा रहा हूँ, विली विली, विली विली याद रखना, गिली गिली था जो गिलक्रिस्ट, उससे विली विली, विली विली ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, याद रखना
सर ये आपने फिलीपींस तो बोल दिया, ये ओशन कौन सा?
है। पैसिफिक आ गया, हम्म।
हाँ,
वो यूएसए वाला नहीं आ गया वहां पे। एक पॉइंट और जो लिख दो, intensity of low pressure, final, final stage लिख दो, ऐसे टॉपिक लिखो फाइनल स्टेज, या टॉपिक लिखो लैंडफॉल, वो ज़्यादा अच्छा है, लैंडफॉल, पूरा आंसर रेडी हो जाएगा। लैंडफॉल टॉपिक लिखो, लैंडफॉल। लैंडफॉल क्या था? जब ये साइक्लोन का जो काम है टोटल ज़मीन पे आ गया और ख़त्म हो गया। Yes, intensity of low pressure developed in the eye of the cyclone determines the level of intensity of the cyclone, determines the level of intensity of the cyclone,
Level of
intensity of the cyclone. Next point, as the complete energy of circulation, as the complete energy of circulation is attained
as a complete energy.
of circulation, जो ये पूरा साइक्लोन घुमा, as the complete energy of circulation is attained, क्या हुआ? From the release of latent energy या latent heat,
from the relief of
release of, relief नहीं, release, release of latent heat, ये जो क्लाउड्स ने लेटेंट हीट दी थी आई के, जिसने और स्ट्रॉन्ग किया था, latent heat and under the effect of planetary winds. अच्छा, मेरे को एक बात अफसाना बताएगी कि कौन सी प्लेनेटरी विंड्स, इसमें कौन सी विंड्स जो होंगी वो ट्रॉपिकल साइक्लोन पे इंपैक्ट करेगी, उसको मूव करवाएगी? प्लेनेटरी विंड्स में कौन सी विंड होगी?
Cyclone
हम्म, कौन सी विंड? अब इसको मूव करवाना है ना, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड को मूव करवाना है, कौन सी वाली विंड जो है वो मूव करवाएगी प्लानिटरी विंड्स में? पीछे कॉपी नहीं मूव करनी चाहिए। प्लानिटरी विंड्स कौन सी होगी? हाँ भाई अमन,
Westerlies,
वेस्टर्लीज कितने, एक मिनट, वेस्टर्लीज कितने लैटिट्यूड में होती है?
Thirty two sixty.
sir ये thirty two
60। ट्रॉपिकल साइक्लोन किस लैटिट्यूड पे आता है?
Zero to trade wind trade trade
zero to thirty to sixty tropics में आता है
ये 45 डिग्री तेरा ट्रॉपिक है,
वो पोलार में चले जाएगा।
हाँ, तो कौन सी विंड, ट्रेड विंड्स या ईस्टर्लीज जो होगी, ट्रेड विंड्स करवाएँगी?
ईस्टर्लीज।
हाँ भाई, 0 टू 30 डिग्री में ट्रेड विंड्स करवाएँगी। तू क्या बोल रहा था?
मैं सर दूसरे टॉपिक में चले गया।
ठीक है, ट्रेड विंड्स करवाएँगी, कराएँगी ना जो मैंने बताई थी 0 और 30 डिग्री। हाँ ऐसे नहीं करना, समझ आ रहा है तब बताना, पक्का?
Yes sir, आप मैं कंफ्यूज हो गई दोनों में।
ठीक, वो तुम, तुम, तुम पता थी, मुझे पता है, तुम बेल्ट्स को बता रही थी, सब ट्रॉपिकल और वो इक्वेटोरियल लो वाला एरिया बोलती।
ट्रेड विंड्स पता था।
हाँ तो तुम, मैं विंड पूछ रहा था ना,
हम ईस्टर्लीज को पोलार में भी ट्रेड विंड्स बोल सकते हैं।
है नहीं, उसका नाम पोलर ईस्टर्लीज ही बोलेंगे उसको, उसको नहीं, उसको नहीं बोलेंगे।
ईस्टर्लीज ईस्टर्लीज
वो ट्रेड इसलिए नहीं बोल सकते, 90 डिग्री पे ट्रेड थोड़ा ना होता था, वो सेल करती थी 0 और 30 पे ही सेल करती थी ना शिप्स,
इसको हम कैसे बोल सकते हैं ट्रेड ईस्टर्लीज?
ईस्ट में मूव करती है ना, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ईस्ट में मूव कर ली, इसलिए तुम ईस्टर्लीज बोल रहे हो उसको।
ईस्टर्लीज है
ठीक है, क्या था, नॉर्थ में नॉर्थ ईस्ट और साउथ में ईस्ट में मूव कर रही थी ना, इसलिए ईस्टर्लीज बोल रहे थे इनको। ठीक है, पूछो पूछो यार, बस ये मत डाउट मत लेके चलो, मुझे ये नहीं होना चाहिए कि वो फलाना पढ़ाते थे पर समझ नहीं आई, फिर हमने भी हाँ हाँ करके वो निपटा दिया। ठीक है, क्या आप पहुँचे? Under the effect of planetary winds, bracket में कौन सी विंड्स लिखोगे? ट्रेड विंड्स या easterlies. Trade winds developing, developing landfall, thereby causing heavy precipitation which leads to, which leads to strong winds that also results in,
Strong winds that also.
results in sea surge, S U R G E S, disaster है sea surge, Bracket में लिख देना tropical storm, sea surge means tropical storm, and this storm act as natural hazard. This storm act as natural hazard. Full stop. With the increasing continentality, continentality का मतलब क्या हुआ? सुनना, कॉन्टिनेंटलिटी का मतलब हमेशा ज्योग्राफी में मतलब होता है लैंड की तरफ मूव कर रहे हैं। कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंटलिटी का मतलब हम लैंड की तरफ जो है, समुंदर नहीं, अब हम लैंड की तरफ मूव कर रहे हैं। With the increasing continentality, C O N T I N E N T A L I T Y, continentality, supply moisture में सप्लाई ज़्यादा होगी कि कम होगी? जैसे जैसे लैंड कॉन्टिनेंटलिटी, ब्रैकेट में लिख देना increasing land, continentality means increasing land. सुनना, अब कॉन्टिनेंटलिटी जैसे जैसे बढ़ती जाएगी मॉइस्चर की सप्लाई बढ़ती जाएगी कि कम होती जाएगी?
कम होती जाएगी।
क्योंकि लैंड की तरफ मूव कर रहे हैं, समुंदर से दूर दूर जा रहे हैं। Increasing continentality, there will be decrease supply of moisture,
There will be decrease.
supply of moisture which creates weakening of the system, which creates weakening of the system leading to, leading to blocking of cyclone, blocking of cyclone, full stop. The lifespan of a cyclone system, the lifespan of a cyclone system is not more than a week time, एक हफ्ते से ज़्यादा, is not more than a week time. Hereby we have completed our tropical cyclone. इससे बाहर 100% नहीं आएगा, ठीक है। 2 मिनट का टाइम दे रहा हूँ, कोई डाउट देखना तो नहीं है एक बारी, ठीक है। पीयूषी मुझे डाउट लग रहा है, पता नहीं क्यों तुम्हारे फेस पे।
सर मेरे को भी एक बार चेक करना है। मैं पुराना भी पढ़ रही हूँ ना साथ में थोड़ा तो।
अच्छा, पुराने वाले का इतना टेंशन मत लो, वो हो जाएगा। तुम अभी अभी वाला जो चल रहा है उसको साथ साथ रिलेट करती चलो।
ओके सर, सर अभी नहीं।
अभी वही पूछ रहा हूं, अभी वाला डाउट तो नहीं है? ये डाउट चलेगा, इसकी कोई दिक्कत नहीं है, ये मैं करा दूंगा बाद में। ये बताओ अभी वाले में डाउट तो नहीं है? हाँ ये पूछ रहा हूँ। वो जैसे मैंने तुमको बताया कि 5 डिग्री पे क्यों नहीं, ज़ीरो पे इक्वेटर पे साइक्लोन नहीं आ रहा है क्योंकि उसमें कोरियोलिस फोर्स नहीं है, राइट क्यों मूव कर रही है, ये चीज़ें समझ आ रही है ना हमें। इसके ये प्लेनेटरी विंड्स ने उनको मूव किया, मतलब ट्रेड विंड्स ने मूव किया, ये चीज़ें इमेजिन कर पा रही हो ना मैं क्या, बस ये है, बस ये चीज़ें थी जो ज्योग्राफी में सबसे टफ थी। मतलब तुमने लगा लो आज फिजिकल ज्योग्राफी में 80% तक जो है वो तुम्हें ज्योग्राफी, अब देख लो तुमने जिन्होंने सारी क्लासेस पढ़ी है कितनी टफ लगी है। अगर अच्छी तरह से पढ़ी है मेरे हिसाब से इतनी ज्योग्राफी कोई तुम्हें नहीं टफ लगी होगी। ऐसे ही सारे सब्जेक्ट्स हैं, चाहे पॉलिटी, चाहे ज्योग्राफी, चाहे इकोनॉमी, हिस्ट्री, सब कुछ। ठीक है, ठीक है। हमने कल टॉपिक पढ़ा था, क्या पढ़ा था जहां पे मैंने कुछ लिखाया था, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन एंड प्रेसिपिटेशन, कि नहीं, ह्यूमिडिटी, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन, कुछ ऐसा <coughs> कुछ भी नहीं किया हमने। <coughs> ठीक है, आ, ठीक है, टॉपिक लिखो। देखो तीन तरह की ह्यूमिडिटी होती है, ठीक है। एक तुम्हारी ह्यूमिडिटी जो होती है, एक होती है स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, एक होती है तुम्हारी रिलेटिव ह्यूमिडिटी और एक होती है एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। कुछ मत याद रखना, ठीक है, सिर्फ एक ह्यूमिडिटी याद रखना, उसको हम बोलते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी। पहली दो में वो कभी क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है। अगर वो क्वेश्चन पूछेगा तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी पे वो क्वेश्चन पूछेगा। मैं तुम्हें लिखा देता हूँ पहली दूसरी भी, बट ये देख लो होती क्या। एक क्लाउड जो है, क्लाउड इमेजिन कर रहे हैं हम, हमने कल बड़े तरह के क्लाउड्स पढ़े, सीरस, ऑल्टो, स्ट्रेटस, वो सारी चीज़ें हमने पढ़ी। एक क्लाउड जो है कितना मॉइस्चर जो है वो अपने पास कंटेन कर सकता है, एक मॉइस्ट, एक क्लाउड की कितनी कैपेसिटी है कि वो मॉइस्चर को होल्ड कर सकता है, ठीक है, उसको बोलते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी। कितनी देर तक जो है वो बारिश नहीं कराएगा, कितनी हद तक वो अपने आप में मॉइस्चर को कंटेन करके रख सकता है, उसको हम रिलेटिव ह्यूमिडिटी बोलते हैं। बाकी स्पेसिफिक भी होती है, नहीं आती पेपर में, रिलेटिव ह्यूमिडिटी का भी वो पेपर में पूछ सकता है, ठीक है। लिख लो एक दो चीज़ें, टॉपिक डालना, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी हम बोलते हैं ना यार बड़ी ज़्यादा ह्यूमिडिटी आज हुई हुई है, ठीक है, क्या मतलब है ह्यूमिडिटी का?
Water vapor.
Yes, amount of moisture और water vapour present in the air. Very good, शाबाश। What is humidity? It is the amount of water in gaseous form, it is amount of water in gaseous form present in the air Is called humidity. ठीक है, first types of humidity, first specific humidity क्या होती है अमन?
तो ये नहीं लिखी।
नहीं लिखी, ठीक है। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कोई बात नहीं, नहीं जरूरत है लिखने की, चलो अब इट इज, ये फॉर्मूला लिख दो, specific humidity is the weight of water vapour in gram to weight of air in kilograms. कुछ नहीं समझने वाला है, रट्टा मारो जिंदाबाद, आगे चलते चलो।
मतलब कितनी क्वांटिटी है वाटर
कितनी क्वांटिटी वाटर एक किलो एयर में, सुनना, एक किलो एयर में कितना वाटर वेपर जो है ग्राम्स में प्रेजेंट है, उसको हम स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। दोबारा बोल रहा हूं, एक किलो एयर में, एयर हमने इमेजिन की एक किलो, एक किलो एयर में कितने ग्राम जो वाटर वेपर प्रेजेंट है उनको हम स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी बोलेंगे। ठीक है, ये टॉपिक्स तो कराते भी नहीं है, बट मुझे है कि मैं अपने से कुछ ना छोड़ूं तुम लोगों का। ठीक है, second absolute humidity, weight of water vapour. अगर मैं एक चीज सुनना, अगर मैं मीटर क्यूब लिख रहा हूं, इसका मतलब है क्या लिख रहा हूं? Volume, very good, length breadth height वाला जैसे वॉल्यूम। क्या वेट ऑफ वाटर, एक वॉल्यूम ऑफ एयर में कितने वाटर वेपर है, ठीक है, या क्यूबिक मीटर में जो है क्यूबिक ग्रा, ग्राम क्यूबिक मीटर में कितना, उसमें क्या था एक किलो में, इसमें हो गया एक ग्राम क्यूबिक मीटर में कितने वाटर वेपर प्रेजेंट है, वो तुम्हारा एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी हो गया।
वॉल्यूम कितनी है वाटर वाटर वेपर्स की वॉल्यूम कितनी?
हाँ, वॉल्यूम कितनी है, ये जो है ये वॉल्यूम के बारे में बताएगा, यस वॉल्यूम कितनी है। थर्ड जो सबसे इंपॉर्टेंट है, relative humidity, amount of moisture, amount of moisture that air can hold Amount of moisture that air can hold at a given temperature, at a given temperature. Question जो बनेगा वो ये बनेगा। हाँ भाई, सनोवर, रिलेटिव ह्यूमि-, अगर टेम्परेचर बढ़ता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ेगी कि घटेगी? पहले पढ़ो मैंने लिखाया क्या और फिर सोचो
Moisture that air can hold at a given
कितना मॉइस्चर जो है वो होल्ड कर सकती है। अगर टेम्परेचर बढ़ता है रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ेगी कि घटेगी?
अगर टेम्परेचर ज़्यादा
टेम्परेचर ज़्यादा हो रहा है,
तो फिर ह्यूमिडिटी कम होगी ना,
क्यों?
मॉइस्चर कंटेंट कम होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा,
तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ेगी कि घटेगी, बस ये बताओ। अगर मैं टेम्परेचर को बढ़ाता हूँ तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होगा, बढ़ेगी या फिर घटेगी? वन और टू।
सर कम कम होगा
क्यों?
क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसमें
इवेपोरेशन तो और ज़्यादा होगी तो मॉइस्चर तो ज़्यादा आएगा, फिर तो बढ़ना चाहिए। हाँ भाई साक्षी,
सर कम होगी क्योंकि वार्म एयर होगी,
तो उससे क्या होगा? वो
मॉइस्चर कम होल्ड होगा उसमें।
वो पानी से ले जा रही है, वो मतलब लेट it भी समुंदर से जा रही है, वो मॉइस्चर लेके जा रही है अपने साथ। हाँ भाई अपना हर्षिका, कम होगी ये मैंने मान लिया। एक एयर कितनी देर, कितना मॉइस्चर जो है वो होल्ड कर सकती है, उसको हम रिलेटिव ह्यूमिडिटी बोलते हैं। मानते हैं इस बात को? ठीक है। टेम्परेचर बढ़ा, मॉइस्चर भी बढ़ेगा, मॉइस्चर बढ़ेगा, जब बड़ा ज़्यादा बढ़ जाएगा तो क्या हो जाएगा? प्रेसिपिटेशन, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी तो ख़त्म हो जाएगी। दोबारा, ये क्लाउड है, इसने अपने अंदर दस क्यों, ये दस डॉट्स की इसकी कैपेसिटी थी, ठीक है, जब तक ये बारिश नहीं कर रहा था। टेम्परेचर बढ़ा, डॉट्स बढ़ने शुरू हो गए, सोलह सतारह अठारह बीस हो गए, क्या होगा? बारिश हो जाएगी। तो जब रिलेटिव इसकी कैरिंग कैपेसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी कि बढ़ जाएगी? कम, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या हो जाएगी? गिर जाएगी। याद रखना। नहीं समझ आया? सुनो, रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है एक क्लाउड जो है वो कितना मॉइस्चर जो है, एयर जो है वो कितना मॉइस्चर होल्ड कर सकती है। एक टाइम के बाद जो मॉइस्चर होल्ड करने की कैपेसिटी जब खत्म हो जाती है ना, तो उससे क्या होता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या वो कितनी कैपेसिटी है, बट एक टाइम के बाद जब उसकी कैपेसिटी कम होगी वो क्या करेगी, बारिश की फॉर्म में अपने आप को सरेंडर कर देगी, प्रेसिपिटेशन। अब अगर रिलेटिव ह्यूमिडिटी मॉइस्चर पड़ा हुआ है, ठीक है, मैं मॉइस्चर और बढ़ाता जा रहा हूँ और बढ़ाता जाता हूँ, तो क्लाउड्स क्या होगा, तो बारिश होगी तो ह्यूमिडिटी खत्म नहीं हो गई, उसकी होल्डिंग कैपेसिटी तो उसकी खत्म हो गई। रिलेटिव ह्यूमिडिटी, दोबारा सुनो, रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या कर रही थी, उसको होल्ड, उस मॉइस्चर को, सिंपल सी बात लो, ये ग्लास लिया, ठीक है, ये फुल भरा हुआ है, ये इसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, ठीक है। अब इसमें ह्यूमिडिटी और कैसे बढ़, इसमें और मॉइस्चर कैसे बढ़ सकता है, अगर इवेपोरेशन हो, हीट इवेपोरेशन और ज़्यादा हुई, अब इसके अंदर और ब-, वो जो है वो आना शुरू हो जाएंगे, क्या मॉइस्चर और आना शुरू हो जाएगा, इस ग्लास को क्या होगा, पानी गिरना शुरू हो जाएगा। तो पानी जब गिरना शुरू हो गया तो बादल खत्म हो गया, बादल खत्म हो गया तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी खत्म हो गई, इसलिए वो कम हो जाएगी। समझ आई? समझ आई? दोबारा दोबारा पूछा करो, होल्ड मत लेना, शाबा पूछो मेरे को यार, यही क्वेश्चन आने हैं पेपर में वहां पे जो तुमको घुमाएगा। लिख लो, it decreases with increase in temperature and increases with decrease in temperature and decreases with increase in temperature and increases with decrease in temperature and decreases with increase in temp, uh, and increases with decrease in temperature. ठीक है, कंसेप्ट समझ आ गया ना? ठीक है, ठीक है, टॉपिक लिखना, डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ कंडेंसेशन। कल हम टॉपिक करेंगे that will be temperate cyclone, air masses, ये सारा खत्म करके, और परसों से सैटरडे है, परसों फ्राइडे क्या है मुझे नहीं पता, फ्राइडे, फ्राइडे को विल स्टार्ट ओशिनोग्राफी।
फ्राइडे
कल में ओशिनोग्राफी में हमने वो continental shelf, continental slope, abyssal plain, deep sea plain ये नहीं ना पढ़ा हुआ है, कल हम उसको भी खत्म करेंगे। और परसों से मैं तुम्हें ओशन करंट्स कराऊंगा। मोस्ट प्रॉब्ली सैटरडे तक हम अपनी फिजिकल जो है वो खत्म कर देंगे, उसके बाद विल स्टार्ट इंडियन ज्योग्राफी। ठीक है, मतलब टफ वाला काम, अगर अभी टफ लगा है तो फिर मैं इससे ज़्यादा और नहीं करा सकता। इंडियन टफ है, ये टफ है, इंडियन तो मजाक है,
ये बस मानसून नहीं समझ पाता।
वो अभी समझ आ जाएगा। प्लेनेटरी विंड समझ पाती थी नहीं आती, आ गया ना तो वो भी आ जाएगा बस। चलो, different types of condensation. First dew क्या होता है?
Sir जब वो सैचुरेटेड हो जाती है हवा, मतलब पूरा मॉइस्चर उसका कंप्लीट हो जाता है, पॉइंट होता है और उस पॉइंट पे वो प्रेसिपिटेट कर देती है।
हम्म हाँ, जब एयर की सैचुरेशन जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और वो प्रेसिपिटेट करती है, तुम सुबह उठते होगे देखते होगे घास जो है वो गीली है, पेड़ के ऊपर हम वो वाटर ड्रॉपलेट्स वगैरह देखते होंगे, उसको बोलते हैं ड्यू। ठीक है, लिख लो, it refers to moisture deposit in land in liquid, it, uh, refers to moisture deposit in liquid, water droplets, water droplets, droplets on the land surface,
In liquid
water droplets on the land surface. Next point, ये पेपर में क्वेश्चन आएगा, NOTE, conditions favourable for dew formation are. गर्मियों में ड्यू देखी है?
नो, क्योंकि वो सर्दियों में ऑब्जेक्ट ठंडे हुए होते हैं ना, तभी कंडेंसेशन होगी।
क्यों? तो कंडेंसेशन कब होगी? जब ज़मीन जो है वो ठंडी होगी। अगर ज़मीन गर्म होगी तो वो अपने साथ क्या लेके जा रही है?
मॉइस्चर
लाइट एयर होगी, वो तो गर्म एयर ऊपर ही मूव कर रही है। ठीक है, सुनना, the conditions favourable for dew formation are first long winter nights, second cloudless. Cloudless क्यों?
क्लाउडलेस,
हम्म, ये बताओ तो मानो, क्लाउडलेस क्यों?
ये तो है कि क्लियर स्काई चाहिए इसलिए
क्लियर स्काई मान लिया, बिल्कुल ठीक है, क्लियर स्काई चाहिए, मतलब क्लाउडलेस चाहिए, क्यों?
सर, क्योंकि क्लाउड्स तो ऊपर
क्लाउड्स तो तब बनेंगे ना जब इवेपोरेशन होगी, मतलब ज़्यादा हीट होएगी। अगर
नहीं, मैं, मैं स्ट्रेटोस्फेयर की बात करता हूँ, वहाँ पे हीट का कोई लेना देना नहीं होगा, ट्रोपोस उस, और
स्ट्रेटोस्फीयर जहाँ प्लेन्स।
हाँ जहाँ पे आपकी ओजोन लेयर है,
वहाँ पे सर फिर क्लियर स्काई होगा।
comma calm and, calm and windless, अभी बताता हूँ, काम and windless and clear sky. ये जो चारों बातें हैं ना, ये चारों बातें खुद देख के आओगे, क्यों, फिर कल हम डिस्कस करेंगे। उस दिन हमने क्या सोच, बोला था कि क्यों, कौन सा वाली चीज़ देख के आनी थी जब नए नए क्लास में आए थे हम?
पेरीहेलियन जून जुलाई में क्यों आते हैं और वो उसमें क्यों आते हैं, ठीक है। सेकंड, ये तीनों कंडीशंस कल मुझे समझाओगे कि क्यों चाहिए ड्यू फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। <coughs> Frost, F R O S T, क्या होता है? बर्फ पड़ी होती है जब सरफेस के ऊपर, लैंड की सरफेस के ऊपर जब बर्फ पड़ी होती है उसको हम फ्रॉस्ट बोलते हैं। लिख लो, it is a thin layer of ice, it is a thin layer of ice, हाँ हाँ बोल सकते हो, हाँ, it is a thin layer of ice, वही ग्लेज जो तुमने पढ़े,
ये ये हो सकता है कि क्लाउड्स क्लाउड्स में ना टेरेस्ट्रियल रेडिएशन वापस नहीं जा सकती।
वेरी गुड, यही आंसर था, यही आंसर था, वेरी गुड, शाबाश। अगर क्लाउड होता, क्या था जो तुम्हारा क्लाउड, अगर मतलब क्लाउड होंगे, ठीक है, तो लॉन्ग वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन ये आया, अब इससे वापस जाना है। अगर यहाँ पे क्लाउड्स होंगे तो ये गर्म जो होगी एयर दोबारा से नीचे आने, आगे बाद में डिसेंड होना शुरू हो जाएगी, ठीक है, कभी ना कभी जब यहाँ पे ठंडी होके नीचे आने शुरू हो जाएगी तो इससे क्या होगा, यहाँ पे जो होगा ये गर्म एयर ही रहेगी। बट हमने क्या बोला, इसके लिए ठंडी सरफेस जो है वो ठंडी चाहिए, तो अगर क्लाउड्स नहीं होंगे जो गर्म हवा होगी वो वापस चली जाएगी, इसलिए क्लाउडलेस। नहीं समझ आई?
पुराना लेक्चर कोई बात नहीं, मैं वीडियो
पुराना है थोड़ा सा, हाँ कोई बात नहीं, कोई बात, हाँ अरे बाद में कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, समझ आई? वो एल्बिडो वाली दोबारा बता रहा हूँ, ये देखो, ये हमारा क्लाउड है, ठीक है, सुनना, ये सन से एयर, ये सनरेज आई जिसको हमने बोला था शॉर्ट वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, बोला था शॉर्ट वेव टेरेस्ट्रियल रेडिएशन। अब ये अर्थ पे स्ट्राइक की और स्ट्राइक करके क्या किया इसने, अब एल्बिडो करना है, कुछ तो यहाँ पे एब्जॉर्ब हो जाएगी। अब जब ये ऊपर जाएगी, यहाँ पे क्लाउड्स हैं, लेट इट बी ट्रोपोपॉज में क्लाउड्स हैं, ये क्लाउड्स क्या होंगे, इसको वापस ऊपर नहीं जाने दे रहे, ब्लॉक कर दिया, ये एयर दोबारा से नीचे की तरफ आएगी और दोबारा से सरफेस को जो है वो गर्म कर देगी। और हमने कंडीशन क्या पढ़ी, सरफेस तो ठंडी चाहिए ना ताकि कंडेंस हो सके, तो यहाँ पे अगर गर्म सरफेस रहेगी तो ड्यू फॉर्मेशन क्या होगी, इसलिए क्लाउडलेस चाहिए ताकि यहाँ की जो गर्म एयर है वो वापस दोबारा से वो चली जाए। वेरी गुड अमन, सोचा होता तो बन जाना था आंसर, ठीक है। चलो, frost, it is a thin layer of ice on solid surface. It is formed when the temperature is below 0 degree Celsius near the ground.
Mist क्या होता है? फॉगी फॉगी सा होता है, मतलब ऐसे जैसे दिल्ली में एटमॉस्फेयर होता है, ऐसे धुंध धुंध टाइप जो होती है वो बनी होती है। Mist, M I S T,
वो
mist. It consist of small water droplets suspended in the air, suspended in the air. The visibility in mist is between 1 to 2 kilometers. Fog क्या होता है? फॉग, एफ ओ जी, धुंध, वो तो मुझे भी पता है,
सर क्योंकि वहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं ना, तो डस्ट पार्टिकल होते हैं और मौसम ठंडा
One to two kilometer.
वो हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई बता रहा है।
रहता है, हाइग्रोस्कोपिक तो वो जब उसके साथ ठंडे मॉइस्चर करता है तो वो।
सिंपल सी भाषा में याद रखना, सरफेस की, लैंड सरफेस के ऊपर जब क्लाउड आ जाता है उसको हम फॉग बोलते हैं, ठीक है। इतना वो पंचायत में जाना ही नहीं है, ठीक है। लिख लो fog. It is a cloud formed on the surface of land, या on the surface. It is a cloud formed on the surface, ठीक है, डन हो गया। ओरोग्राफिक रेनफॉल अब समझ आएगी, एक बारी देखना, ओ सॉरी ओरोग्राफिक कह रहा हूँ, वो जो मैंने तुम्हें साइक्लोनिक रेनफॉल लिखाई थी, देखना एक बारी मैंने क्या लिखाया था।
This type of precipitation is related to convection, rise of warm air with more intense weather mechanics.
ये देखो राइज, वो जो राइज ऑफ वार्म एयर हुई थी, फिर वो जो नीचे वो चीज़ जो तुम्हारी पूरी हुई, ठीक है। ट्रॉपिकल साइक्लोन पे तो नहीं फंसोगे, ठीक है। कल एक टॉपिक करते हैं पहले अपना जेट स्ट्रीम्स, पहले वो भी इंपॉर्टेंट है, या इंडिया में कराऊँगा जेट स्ट्रीम, क्योंकि मेन जो साइक्लो मानसून फॉर्मेशन में पोलर ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम का रोल होगा, वो उसमें कराऊँगा इंडिया में जेट स्ट्रीम, ठीक है, ठीक है। To be continued tomorrow.